और पढ़ा रहे हैं तो यह नहीं सोच रहे हैं कि बच्चा छठा में पढ़ा होगा, सातवां में पढ़ा होगा, नहीं, यह मान के पढ़ा रहे हैं कि आपने अभी तक दसवां से पहले कभी भी पढ़ा ही नहीं है, फिर भी ये क्वेश्चन आपसे बनेगा और फटाफट बन रहा है। बोर्ड एग्जाम 2024 के लिए आज से स्टार्ट कर रहे हैं अनुवाद सीरीज को। तो पूरा का पूरा सीरीज में एकदम जीरो लेवल से आपको पढ़ा के पूरा का पूरा अनुवाद आपको बता देंगे। तो आज जो है अनुवाद का पहला लेक्चर होने वाला है, तो एकदम जीरो लेवल से पढ़ाएंगे और यह मान के पढ़ाएंगे कि क्लास टेंथ में ही आप पहली बार अनुवाद पढ़ने आए हैं और आपको अभी तक शब्द रूप भी याद नहीं है और उसका यूज कैसे करना है ये भी पता नहीं है। और जैसे ही आपका लेक्चर खत्म हो, इस लेक्चर का प्रैक्टिस क्वेश्चन जो यहाँ पे देंगे वो और नोट्स Master Sahab App पर आपको मिल जाएगा, तो वहां से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अनुवाद। तो डियर स्टूडेंट, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं Master Sahab और हमारा नाम है आयुष। तो स्टूडेंट, आज जिस टॉपिक को हम पढ़ने वाले हैं उसका नाम है अनुवाद। तो आज से स्टार्ट हो रहा है अनुवाद का क्लास। तो आज है अनुवाद का लेक्चर नंबर वन। तो अनुवाद का छह से सात लेक्चर बनाएंगे और आपका अनुवाद का काम जो है एकदम अच्छे ढंग से कंप्लीट हो जाएगा। और अनुवाद यह मान के पढ़ाएंगे कि जिंदगी में पहली बार ही आप अभी अनुवाद पढ़ने आए हैं और आपको अनुवाद में कुछ भी पता नहीं है, तो एकदम जीरो लेवल से हीरो लेवल तक पहुंचा के छोड़ देंगे। तो सात से आठ वीडियो इस सीरीज में बनाएंगे, तो पूरा का पूरा वीडियो देखिएगा, उसके बाद आपको कोई भी अनुवाद में दिक्कत नहीं होगा। और जो भी नए बच्चे हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन दबा दीजिए और शामिल हो जाइए फूफा जी की क्लास में। तो चलिए स्टूडेंट स्टार्ट करते हैं। अब चलिए स्टार्ट करते हैं अनुवाद को पढ़ना। अब बड़े फोकस होके पढ़िएगा, कॉपी पेन निकाल लीजिए और नोट्स भी बनाना स्टार्ट कर दीजिएगा। बाकी जितना भी नोट्स है और यहाँ पर जितना भी जो भी जरूरी चीज है सब ऐप पर जो है हम आपको दे देंगे, ठीक। तो ऊपर हेडिंग डालिए अनुवाद और पढ़ना स्टार्ट कर दीजिए। और जितने भी स्टूडेंट देख रहे हैं अनुवाद, अनुवाद पढ़ने से अनुवाद में तो आपका नंबर आएगा ही आएगा, और चित्र लेखन पत्र लेखन में जो नंबर जा रहा है, स्पेशली सीबीएसई वाले जो भी स्टूडेंट है, तो अनुवाद कंप्लीट करते ही आपका एकदम बढ़िया हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अनुवाद को। अब एक जरूरी बात छोटा सा और बता देते हैं कि अनुवाद संस्कृत का जो है बाबू बहुत ही यूनिक टॉपिक है। यूनिक इसलिए कि इसका जो है सिलेबस जो है class six, seven, eight, nine, tenth, ten, eleven, twelve सारे क्लास का सिलेबस अनुवाद का एकदम सेम टू सेम है। और जितना भी अपने देश में बोर्ड है, चाहे सीबीएसई बोर्ड हो, बिहार बोर्ड हो, मध्य प्रदेश बोर्ड हो, राजस्थान बोर्ड हो, सारे का सारा का सिलेबस जो है सेम है। तो अनुवाद का सिलेबस संस्कृत में कभी भी बदलता नहीं है, चाहे आप नाइन्थ के हो टेंथ के हो, उससे कोई भी मतलब नहीं है, ठीक। तो ऐसा ना हो कि यहाँ पे टेंथ लिखा है तो आप कहें कि सर नाइन्थ वाला देख सकता है, बिल्कुल देख सकता है। अब देखिए अनुवाद जो है आपको हम पहले ही बताए हैं कि एकदम जीरो लेवल से स्टार्ट करेंगे, और जीरो लेवल का मतलब होता है कि एकदम जीरो लेवल से।
अब एक सबसे छोटा सा अनुवाद आपको देते हैं क्वेश्चन और बना के बताइए, और नहीं आता है तो देखिए किस तरीके से आप सीखेंगे। ठीक, तो अभी एकदम स्टार्टिंग कर रहे हैं एकदम बेसिक से। एक अनुवाद होता है बालक पढ़ता है। अब इसका अनुवाद बना के बताइए, बालक पढ़ता है, बालक पढ़ता है कैसे बनेगा, जरा बना के बताइए। बालक पढ़ता है, ठीक। अब जैसे ही आपने क्वेश्चन देखा कि बालक पढ़ता है, आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जो इसका अनुवाद बना दिए होंगे, और बहुत सारे ऐसे होंगे जो अभी भी मुंह ठिकिया रहे होंगे कि सर इसमें क्या-क्या लिखे, जरा ये सा ये बता दीजिए। बिल्कुल चिंता नहीं कीजिए, आपको बताएंगे। अब चलिए अब आते हैं अपने क्वेश्चन पे कि किस तरीके से क्वेश्चन को करना है। तो बिल्कुल चिंता नहीं कीजिएगा, आज पहला लेक्चर है तो अभी तो पार्टी शुरू हुई है, तो एकदम बढ़िया ढंग से सारा का सारा जो है आपका एकदम कंप्लीट हो जाएगा। अब देखिए अनुवाद का क्वेश्चन करने के लिए सबसे पहला चीज जो आपको करना है वह पता करना है कि इस अनुवाद में जो भी सेंटेंस दिया हुआ है उसका लकार क्या है। अब जैसे ही हमने बोला कि लकार, आप हो गए बेहोश कि सर ये लकार आकार ये किस बला का नाम है, सर ये कहाँ मिलता है, कौन से मार्केट में मिलता है। ठीक है, तो यह कोई मार्केट में नहीं मिलता है। लकार का मतलब होता है काल, काल समझ रहे हैं, काल का मतलब हुआ टेंस, यानी इंग्लिश में जैसे present tense, future tense, past tense, उसी तरह हिंदी में उसको टेंस को हम लोग काल बोलते हैं और संस्कृत में लकार बोलते हैं। ठीक है, तो यह आप समझ गए कि लकार जो है ये हुआ। तो सर यहाँ कितना प्रकार का लकार होता है, तो यहाँ आपको पांच प्रकार का लकार पढ़ना है। सर पांच प्रकार का मतलब जैसे इंग्लिश में आप पढ़े थे ना present tense, future tense, past tense, yes sir, तो यहाँ जो है पांच, दो एक्स्ट्रा पढ़ना है, तो सब पढ़ाएंगे, बिल्कुल चिंता नहीं कीजिए। अब आप यह से, ये जो वाक्य दिया हुआ है, यानी कि यह जो सेंटेंस दिया हुआ है, यह पढ़ के बताइए तो यह कौन सा लकार है, कौन सा टेंस है, ये भी बता दीजिए। लकार तो हम आपको, हम आपको बता देंगे। तो बालक पढ़ता है, राम पढ़ता है, राहुल पढ़ता है या राहुल पढ़ रहा है, यह कौन सा टेंस है? प्रेजेंट टेंस है। सर कैसे पता चला प्रेजेंट टेंस है? मान लीजिए पास्ट टेंस रहता, भूतकाल रहता, तो हम यहां पर क्या लिखा रहता, बालक पढ़ता था। फ्यूचर टेंस रहता तो लिखा रहता बालक पढ़ेगा। यहाँ पे लिखा है बालक पढ़ता है, मतलब कंटिन्यूअस है, अभी पढ़ ही रहा है, यानी कि जो टेंस है वो क्या है, प्रेजेंट टेंस है। और प्रेजेंट टेंस को हिंदी में क्या कहेंगे, वर्तमान काल कहेंगे, और संस्कृत के भाषा में इसको हम लोग लट लकार कहेंगे। ये ढूंढना बहुत ज्यादा जरूरी रहता है, लट लकार। लकार पहले लिखा हुआ है तो लिख लीजिए लट लकार। ठीक, तो आप कहेंगे सर तो फ्यूचर टेंस को संस्कृत में क्या कहेंगे सब बताएंगे, बिल्कुल चिंता नहीं कीजिए। प्रेजेंट टेंस को कहेंगे लट लकारे, ये हो गया। उसके बाद दूसरा स्टेप है कि आपको वचन खोजना है कि इसमें वचन कितना है, एक वचन है, बहुवचन है, अमिताभ बच्चन है, ऐश्वर्या बच्चन है, कौन वचन है, ठीक। वचन कौन सा वचन है सर? तो बालक पढ़ता है, कितना बालक पढ़ रहा है सर? बालक पढ़ता है, अगर दो पढ़ता तो लिखते दो बालक पढ़ता है, बहुत सारे बालक पढ़ते तो लिखते हैं यहाँ पे बहुत बालक पढ़ते हैं। बालक पढ़ता है कहने का मतलब है कि कोई एक ही बालक पढ़ रहा है, कोई एक ही बालक पढ़ रहा है, यानी वचन क्या है? एक वचन है। ज्यादा कंफ्यूज मत होइए, दुई वचन का मतलब हुआ दो ठो आदमी और बहुवचन का मतलब हुआ तीन या उससे ज्यादा। बालक पढ़ता है, यहां से कहीं भी क्लियर ये नहीं हो रहा है कि यहाँ पे दो लोग पढ़ रहा है, दुई वचन खत्म, तीन या उससे ज्यादा लोग पढ़ रहा है, बहुवचन खत्म, एक वचन ही यहाँ पर क्या होगा, एलाउ होगा। अब ये दो काम हो गया। उसके बाद आपको खोजना है इसमें क्रिया क्या है, यानी कि काम क्या हो रहा है। तो आप देखेंगे कि पढ़ने का काम हो रहा है, तो आप यहां पर पढ़ना लिखेंगे। ये तीन काम हो गया। अब जो है, अब जो है इसका आखिरी जो स्टेप है वह है कि इसका पुरुष खोजना है। तो सर इतना बाद अनुवाद बनता है, ये सब मन में ही अपने आप पता चल जाता है, देखते हैं कि ये, ये लट लकार का है, एक वचन का है, तो अभी पढ़ा रहे हैं तो डिटेल कर रहे हैं। अब देखिए, अब जो है अगला स्टेप हम लोगों को क्या करना है, तो सबसे पहले अब आपको ढूंढना होगा कि इसमें जो है पुरुष क्या लगा हुआ है, ठीक है। तो पुरुष जो ढूंढेंगे वह हम लोग ढूंढेंगे कर्ता का पुरुष। अब आपसे हम पूछते हैं कि इसमें कर्ता क्या है, बता रहे पुरुष क्या होता है बता रहे, बिल्कुल चिंता नहीं कीजिए। सबसे पहले बताइए कर्ता क्या है। तो बालक पढ़ता है, तो पढ़ने का काम कौन कर रहा है? बालक कर रहा है, यानी कि बालक क्या है, एक प्रकार का कर्ता है। कर्ता किसे कहते हैं? जो काम को करे। तो बालक पढ़ता है, इसमें काम कौन कर रहा है? कर्ता कर रहा है। अब आपको बताना है कि कर्ता का यहां पर पुरुष क्या है। अब जैसे ही हमने बोला पुरुष, आप में से जितने भी आप सभी महापुरुष हैं, आप सब कंफ्यूज हो गए होंगे कि सर ये पुरुष क्या होता है ये बताइए। तो कुछ कहेंगे कि सर महिला पुरुष, सर ये बालक पुरुष है इसलिए पुरुष। नहीं, पुरुष का मतलब हो गया पर्सन। जिस तरीके से आप इंग्लिश में पढ़ते हैं first person, second person, third person पढ़ते हैं ना जी सर, तो संस्कृत और हिंदी में भी होता है उसी तरीके से तीन पर्सन। तो पहला को कहते हैं प्रथम पुरुष, दूसरा होता है मध्यम पुरुष और तीसरा होता है उत्तम पुरुष। तो एक चार्ट अभी आपको हम दिखाएंगे, वो चार्ट बाबू सोना के साथ खाने वाला नहीं, एक फ्लो चार्ट, वो अगर आपको आपके पास होगा ही, क्योंकि सभी लेक्चर में वो हम देते हैं, नहीं होगा तो टेली, अ, ये ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, वहां से, अ, Pdf सेक्शन में जाके उसको क्या कीजिएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा। देखिए जैसे इंग्लिश में है ना कि आई फर्स्ट पर्सन है या थर्ड पर्सन, कमेंट करके बताइए, तो संस्कृत में भी उसी तरीके से है, तीन पर्सन।
तो सबसे पहले आपको फर्स्ट पर्सन का चार्ट दिखाते हैं। देखिए ये फर्स्ट पर्सन का चार्ट है, ठीक है। अब इसको देख के कंफ्यूज मत होइए, आराम से समझिए किस तरीके से अनुवाद में यूज होता है। आज पहला लेक्चर है तो सारा चीज आपको बताते हैं। देखिए जैसे अगर हम आपसे कहें कि स का मतलब बताओ, ये वाला स का मतलब, तो आप बताएंगे सर इसका हिंदी मतलब होता है वह। अगर हम कहें वचन क्या है तो आप कहेंगे सर एक वचन। पुल्लिंग है या स्त्रीलिंग तो पुल्लिंग, और कहें पुरुष कौन सा है तो आप कहेंगे प्रथम पुरुष। कोई दिक्कत है? यानी इसमें जितना भी चीज लिखा हुआ है, ठीक, संस्कृत में जैसे स है, बालक है, भवान है, तौ है, भवंतौ है, इमौ है, ते है, इमे है, बालका है, ये सब क्या है? प्रथम पुरुष है। ये सबको ध्यान में आप रखिएगा। अब इसका याद करने का भी शॉर्ट ट्रिक आपको हम दे देते हैं, बिल्कुल चिंता नहीं कीजिए। अब देखिए, अब आपके स्क्रीन पे वो तो प्रथम पुरुष था, फर्स्ट पर्सन उसको मानिए, और जैसे इंग्लिश में होता है। अब देखिए यहाँ पे मध्यम पुरुष है और उत्तम पुरुष है। तो ये जो त्वम युवाम युवम, ये मुंह से याद कर लीजिए, त्वम युवाम युवम, ये मध्यम पुरुष है बाबू, ठीक है। त्वम हुआ एक वचन, युवाम हुआ द्विवचन और युवम हुआ बहुवचन। और अहम अवाम वयम, इस सब का हिंदी मतलब लिखे हुए अभी अनुवाद करेंगे तो सब बताएंगे। अभी फिलहाल समझिए कि पुरुष होता क्या, उतना ही से मैटर शांत रखिए, बाकी बात जैसे जैसे लेक्चर आगे बढ़ेगा ये सब अपने आप ट्रिक से याद हो जाएगा। कैसे बताएंगे। अहम अवाम वयम क्या है, तो उत्तम पुरुष है। अब देख लीजिए उत्तम पुरुष में क्या, अब हमारे साथ याद कीजिए उतना ही काफी है। उत्तम पुरुष में क्या, बोलिए ध्यान से बोलिए, याद उसको मत कीजिए, इसको याद कीजिए। उत्तम पुरुष में क्या, अहम अवाम वयम। उत्तम पुरुष में क्या, अहम अवाम वयम। मध्यम पुरुष में क्या, त्वम युवाम युवम। अब ये दोनों के अलावा जितना कुछ भी वो सब बच गया तो प्रथम पुरुष, ठीक है। तो आप में से कुछ स्टूडेंट ही प्रथम पुरुष का सर रट्टा मार रहे, यादें नहीं हो रहा है। इसमें रट्टा मारने का क्या जरूरत है? ये तीन नमूना आया तो मध्यम पुरुष, और ये तीन बकला आया तो उत्तम पुरुष, अब बाकी बात जितना भी लंगड़ा हो गया वो सब जो है प्रथम पुरुष, ठीक। आज जिसको ही कुछ समझ में नहीं आया वो महापुरुष, ठीक है। चलिए तो टेंशन नहीं लेना है। तो क्या बालक इसमें दिख रहा है? नो सर। बालक इसमें दिख रहा है? नो सर। तो ना बालक मध्यम पुरुष है ना उत्तम पुरुष है, ये कौन सा पुरुष है? ये प्रथम पुरुष है। तो पुरुष जो है ढूंढना बहुत ज्यादा जरूरी होता है, ठीक है। अब जो है हम लोग क्या ढूंढ लिए, पुरुष ढूंढ लिए कि बालक कौन सा पुरुष है, प्रथम पुरुष है। जितना भी बालक है, नाम जितना भी है ना बाबू, सब प्रथम पुरुष है। त्वम युवाम युवम और अहम अवाम वयम, इसके अलावा जितना भी है सब प्रथम पुरुष है। उत्तम पुरुष कौन? अहम अवाम वयम, ठीक। और त्वम युवाम युवम जो है मध्यम पुरुष, तो इसको ध्यान में रखिएगा। अब देखिए हमारा अनुवाद जो है बन गया। अब कैसे बन गया सर ये बताइए। तो देखिए अब हम लोग क्या करेंगे, समझिए, यहां पर समझिए। देखिए अब हम लोग क्या करेंगे, हमारा जो क्वेश्चन क्या था फिर से लिखते हैं, एक ही क्वेश्चन अभी करा रहे सर इतना देर से, तो कॉन्सेप्ट में बता रहे हैं, क्वेश्चन थोड़ी करा रहे हैं कि इसका आंसर बता के भाग जाए। <laughs> बात कर रहे, बालक पढ़ता है, ठीक है, ये क्वेश्चन था। अब देखिए, अब आपको यह अंतिम स्टेप यह देखना होगा कि इसमें कौन-कौन सा ऐसा शब्द है जिसका शब्द रूप होगा और किसका धातु रूप होगा। अब आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होंगे जिनको शब्द रूप पता नहीं होगा कि क्या होता है, या कभी ना कभी शब्द रूप का आप नाम सुने होंगे, ठीक है। तो आप में से बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो शब्द रूप को याद भी किए होंगे, जैसे इस तरीके से बालक शब्द रूप याद किए होंगे, और आपके अंदर हिम्मत नहीं होती है कि टीचर से पूछे कि सर ये तो याद कर लिए, इसको यूज कैसे करें, सर वो बता दीजिए, ठीक है। ये हिम्मत नहीं ना थी। अभी आपको पता चलेगा कि यही वाला यूज कर रहे हैं तो यही वाला क्यों, यही वाला कर रहे हैं तो यही वाला क्यों, उसी के पीछे है तो क्यों, हर चीज का जो क्यों होता है ये आपको यहां पर पता चलेगा। ध्यान से समझिए कैसे। अब देखिए, अब आप कहेंगे कि सर ये बात तो सही है कि पता चल जाएगा कि शब्द रूप का यूज कैसे करना है, बस याद रहना चाहिए। एक बात सर बताइए कि कैसे पता चलेगा कि किसका शब्द रूप होगा और किसका धातु रूप होगा। तो देखिए, धातु रूप का तो बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट नाइन्थ में भी आप पढ़े, क्लास सिक्स से ही पढ़ रहे हैं। सर हम नहीं पढ़े, सर उस समय हम ऐसी थे, हवाबाजी में थे, ठीक है, तो कोई दिक्कत नहीं है। धातु रूप को इंग्लिश में कहते हैं वर्ब, यानी कि क्रिया। जिस शब्द से किसी काम के होने का बोध होगा उसी का धातु रूप लगेगा, बाकी बात किसी का नहीं लगेगा। तो पढ़ता है, पढ़ने का काम हो रहा है, तो इसका होगा धातु रूप। और बालक जो है ये क्या है, एक नाम है, तो इसका होगा शब्द रूप, ठीक है। जितना भी नाम है, जितना भी कर्ता होता है बाबू, उसका शब्द रूप होता है। अब बाकी क्रिया का क्या होता है, धातु रूप होता है। हो गया, अब इतना ही खोजना है। अब हमारा अनुवाद जो है क्या हो गया, बन गया। अब देखिए, अब जो है कैसे सर बन गया बताइए। अब देखिए ना, आपको बताते हैं, अब आप बनाएंगे। अब देखिए सारा डिटेल अब पता चल गया। अब बालक का शब्द रूप होता है, जी सर, तो बालक का शब्द रूप कहने का मतलब है कि इसका जो संस्कृत है वो हमको शब्द रूप में मिल जाएगा। अब बालक का संस्कृत लिखने के लिए अब हम मटक मटक के झोला लेके जैसे मार्केट में जाते हैं, तो आपके घर से ऑर्डर रहता है पनीर लेने के लिए, तो आप पनीर ही लेते हैं, आलू तो नहीं ना ले लेते, जी सर। अब ये बालक शब्द रूप के मार्केट में आए हम। अब देखिए हमको तो इतना सारा शब्द रूप दिखा, अब बालक का संस्कृत ये सब इसी में से होगा। अब क्वेश्चन उठता है कि बालक का संस्कृत इसमें से क्या लिखे। सर ये तो बहुत ज्यादा है, एक दो तीन चार पांच छह सात आठ और तीन तीन यानी चौबीस ठो संस्कृत होता है बालक का। अब इसमें से क्या लिखे, अब यही क्वेश्चन उठता है। इसी पता करने के लिए इतना जो आपको डिटेल अभी दिए कि किस तरीके से सब, ये कौन सा पुरुष होगा, महापुरुष होगा, इसीलिए दिए। देखिए कैसे अब कितना सिंपल हो जाएगा आपके लिए, ध्यान से देखिए। कहाँ गया बालक शब्द रूप, हाँ आ गया। अब क्वेश्चन था कि बालक पढ़ता है, फिर से लिख देते हैं, देखिए ध्यान से, बालक पढ़ता है, बालक पढ़ता है, जी सर। अब देखिए, अब हम बालक शब्द रूप में आए तो हमारा जो सेंटेंस था एक वचन का था, यानी एक ही बालक पढ़ रहा था, यानी अब बालक का जो संस्कृत होगा वह निश्चित एक वचन में ही होगा, यानी ये द्विवचन जो है और बहुवचन इस पार्टिकुलर क्वेश्चन के लिए कट गया। सर क्यों? क्योंकि बालक पढ़ता है, हमने पहले ही वचन खोज रखा है कि बालक पढ़ता है, अभी तो वचन खोजे ना, बालक पढ़ता है यानी एक बालक पढ़ रहा है, यानी एक वचन। अब एक वचन में भी प्रथमा है, द्वितीया है, तृतीया है, चतुर्थी है, पंचमी है, षष्ठी है, सप्तमी है, संबोधन है। सर इसमें से कौन लगाएं? तो आपको हम कारक में क्लास नाइन्थ में भी एक टॉपिक पढ़ाई होता है, कारक उपपद विभक्ति, क्लास एट में भी होता है, आप नहीं पढ़े होंगे कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो उसमें एक माइनर सा कॉन्सेप्ट था, बस एक छोटा सा नन्हा सा हसीन सा, कि जो भी करता रहेगा ना उसमें प्रथमा विभक्ति लगेगा, ठीक है। ये अलॉट है। सर कैसे? बचपन से वो चीज याद करते होंगे, कर्ता ने कर्म को, कर्ता ने कर्म को करण से, ओ कर्ता ने कर्म को करण से, अपादान संबंध याद कीजिए। यस सर, तो कर्ता कितना नंबर पे आया? पहला नंबर पे, तो बालक करता है, तो इसमें कौन सा विभक्ति लगाएंगे? प्रथमा विभक्ति। अब प्रथमा विभक्ति एक वचन में बस एक ही तो है बालक, तो बालक का संस्कृत क्या हो जाएगा? बालक हो जाएगा। हो गया? यस सर। अब बच गया पढ़ता है का, तो पढ़ता और है ये दोनों सिंपल सेंटेंस है, तो ये छोटा ही है, तो इसका पढ़ता है। अब देखिए बालक का संस्कृत तो बालका बन गया, ठीक है, इसमें किसी को कोई दिक्कत? नो सर। देखिए बेसिक से बता रहे हैं, एक सवाल अभी कराना सिखा दिए। अब किसी के मन में होगा कि सर इतना देर आए 25 मिनट से बैठे हुए एक ही सवाल सीखे, एक सवाल नहीं सीखे, अभी इसके ऊपर पच्चीसों सवाल देंगे, देखिएगा फटाफट आप बना लेंगे, ठीक है ना। जी सर। चलिए देखिए यहाँ पर देखिए क्या है, बालक का तो बालक लिख दिए, क्यों लिखे इसके पीछे का आपको कारण बताए कि एक वचन का सेंटेंस है इसलिए एक वचन लिखे हैं, और करता है बालक इसलिए प्रथमा विभक्ति यहां पर लगाए। अब जो है हम लोगों को यह देखना है कि पढ़ता है का क्या होगा, क्या शब्द रूप होगा कि धातु रूप होगा। तो आपको बताएं कि जिस शब्द से किसी काम के होने का बोध हो वह क्या है, क्रिया है, वर्ब है, उसका धातु रूप होगा। अब पढ़ने का धातु रूप होगा तो धातु रूप का आप नाम जरूर सुने होंगे, भले आपको याद नहीं हो तो। पठती पढ़ता पठंती पठामी पठाबा पठाम, यस सर याद आ गया, वही को कहते हैं धातु रूप। अब जैसे ही आप देखें पढ़ता है तो पढ़ता है का मतलब हुआ पठ धातु, बस आप पठ धातु के बाजार में आ जाएंगे तो इस प्रकार से धातु रूप आपको मिलेगा, ठीक है। आपके पास नहीं होगा तो ये ऐप में हम दे देंगे, याद कर लीजिएगा। अब आप कहेंगे कि सर इतना बड़ा बड़ा याद करेंगे तो नहीं, पठ धातु आप याद कर लिए तो गच्छ आपको इसी तरीके से याद हो गया। एक धातु रूप पे ही दो फॉर्मेट याद करना है, बाकी बात सब याद हो जाता है। सर ये बात है बिल्कुल। जैसे देखिए पठ धातु में क्या है? पठती पठत पठंती पठसी पठत पठत पठामी पठाव पठाम। शॉर्ट ट्रिक क्या है? ट्रिक नहीं, यही नियम ही है। ती त अंति शी थ थ, सर क्या बोल रहे हैं देखिए, ती त अंति, यही याद करना है। सी थ थ आमी आव आम, ये लट लकार का हुआ, ठीक है। अब देखिए आपको हम गच्छ धातु दिखाते हैं। देखिए गच्छ धातु लट लकार का, ती त अंति सी थ थ आमी आव आम, वही चीज है। तो ऐसा नहीं है कि गच्छ का अलग से याद करना है, पठ का अलग से याद करना है, सब वही है। जितना टेंथ में लगभग है वो सब आपको हम दे देंगे। अब जैसे ही आप पठ धातु में आए, अब पठ धातु में तो आपको बहुत सारा धातु रूप दिख गया शब्द रूप के तरह ही। तो सर पढ़ता है का संस्कृत क्या होगा ये बताइए। तो पढ़ता है का संस्कृत पठामी भी होगा, पढ़ता है का संस्कृत पठावा भी होगा, लेकिन सर कैसे पता चला कि इसमें से कौन सा यूज करेंगे, कौन सा यूज करेंगे, कैसे पता चला? तो यही पता करने के लिए हम लोगों ने स्टार्टिंग में उतना छल प्रपंच किया। क्या? तो सबसे पहले यह देखें कि यहां पर कर्ता का पुरुष क्या है, उसी के अकॉर्डिंग धातु होगा। यानी कि जो सवाल था वह क्या था, देखिए यही ना सवाल था जी सर, यही ना सवाल था जो हम लोग लिखे थे जी सर, यही सवाल था। देखिए तो धातु पकड़ने के लिए ही ये सब चीजें लिखें, फिर से समझाएंगे क्वेश्चन, घबराइएगा नहीं। देखिए धातु को पकड़ में लाने के लिए ही इतना लिखे। अब धातु के हम बाजार में जाएंगे तो पढ़ता है का जो संस्कृत होगा वह लट लकार का लेंगे। क्यों? क्योंकि सेंटेंस लट लकार का है। लट लकार में भी हमको बहुत सारा चीज दिखेगा, लेकिन उसमें भी हम एक वचन का लेंगे। एक वचन में भी तीन चीज दिखेगा, लेकिन उसमें भी हम कर्ता के पुरुष के अकॉर्डिंग लेंगे, यानी प्रथम पुरुष का लेंगे। ठीक है, यस सर। तो सर ये जो धातु रूप का पुरुष होगा वो बिल्कुल कर्ता के अकॉर्डिंग होगा, बिल्कुल कर्ता के अकॉर्डिंग होगा। ठीक है, एक बात दिमाग में रखिएगा कि जैसे जैसे कर्ता नाचेगा वैसे वैसे धातु भी नाचेगा। अगर कर्ता नागिन डांस तो धातु भी नागिन डांस, यानी कर्ता और धातु लंगोटिया यार है, बाबू सोना है। तो अब कर्ता का पुरुष क्या था, फिर से सोचिए, तो कर्ता का पुरुष था बालक का प्रथम पुरुष। तो अब जो है लट लकार का प्रथम पुरुष ही लेंगे, एक वचन का सेंटेंस था तो हम लोग एक वचन में आएंगे। क्या हो गया, पठती। तो हमारा बालक पढ़ता है का संस्कृत क्या बन गया, बालक कैसे बनाइए आपको बताएं, और पढ़ता है का पठती बन गया। यही तो अनुवाद बन गया, इसमें क्या भारी काम था। और इसी तरीके से आपको स्टेप फॉलो करना है। ठीक है, अब एक बार और आइए, धातु रूप खोजने में अभी भी कुछ कंफ्यूज होंगे।
पढ़ता है का धातु रूप होगा, ये बात में तो किसी को कोई कंफ्यूजन नहीं, नहीं, नहीं सर। तो आप आएंगे पठ धातु में, तो जैसे ही पठ धातु में झोला लेके आएंगे आपको दिखेगा लट लकार, लिरिट लकार, लंग लकार। सर कौन सा इसमें से ले? तो हमारा जो सेंटेंस है वो कौन से लकार का था, शुरू में ही खोज लिए, बालक पढ़ता है प्रेजेंट टेंस यानी कि लट लकार, तो हम सब लट लकार में घुस गए। अब जैसे ही लट लकार में घुसे यहाँ पे तीन गो पुरुष दिखा, तो कौन सा पुरुष को सिलेक्ट कर दे? ऑल ऑफ the above तो ऑप्शन है नहीं यहाँ पे, कोई एक ही को सिलेक्ट करना है, एक ही से जिंदगी जाता है, बाद में का पता नहीं, तो एक को सिलेक्ट करना है तो कौन सा सिलेक्ट करें? तो जो कर्ता का धातु रहेगा वही क्रिया का धातु रहेगा। तो कर्ता बालक है, बालक कौन सा पुरुष है? प्रथम पुरुष है, तो हम लोग प्रथम पुरुष का ले लिए, कोई दिक्कत? No sir. और बालक का वचन क्या है? एक वचन है, तो हम लोग एक वचन का लिए। तो सर क्रिया का वचन नहीं होगा? नहीं नहीं, ये एक कंफ्यूजन है वाला क्वेश्चन था कि सर क्रिया का वचन नहीं होगा। नहीं, क्रिया का कैसे वचन हो जाएगा? बहुत सारे लड़के जा रहे हैं, एक लड़के जा रहे हैं, बहुत सारे लड़के भोज खा रहे हैं, एक लड़का भोज खा रहा है, तो खा रहा है तो कॉमने है, क्रिया का वचन जो है बाबू कर्ता के वचन से ही पता चलता है। तो यहाँ बालक पढ़ता है तो एक वचन का था, इसलिए एक वचन का उठा के लगा दिए। कोई दिक्कत है? No sir. तो यही तो था अनुवाद, यही तो था अनुवाद। अब जो है यहाँ पर कॉन्सेप्ट हो गया अनुवाद का आपका खत्म। अब जो है शानदार शानदार दस पंद्रह सवाल करा दे जी सर। अब चलिए, अब बोर्ड पे हम सिर्फ और सिर्फ सवाल कराएंगे और फटाफट जो है आप बना के बताइएगा। अब देखिए हम यहां पर लिखते हैं दो लड़के पढ़ते हैं, जल्दी से बनाइए इसका अनुवाद, दो लड़के पढ़ते हैं। अब देखिए आपका दिमाग कितना क्लियर हो गया होगा। अब फटाफट आपसे अनुवाद बनेगा। दो लड़के पढ़ते हैं, दो लड़के पढ़ते हैं। सबसे पहले यह बताइए कि इसमें लकार कौन सा है। अभी जितना भी कराएंगे वह प्रेजेंट टेंस का कराएंगे, फिर फ्यूचर, फिर पास्ट, सब टेंस का कराएंगे। आज का क्लास प्रेजेंट टेंस पे ही रखते हैं। तो फटाफट बताइए, फिर नए नए सर भी आके आपको पढ़ाएंगे, चिंता नहीं कीजिए। दो लड़के पढ़ते हैं, ठीक है। हो सकता है अभी जितना कॉन्सेप्ट बताए फिफ्टी परसेंट ही दिमाग में गया, कोई चिंता नहीं है, फिफ्टी परसेंट अभी सीख जाएंगे। एक बात है कि संस्कृत में कोई भी टॉपिक आप सीखने की इच्छा से आएंगे, दिल दिल मिले दीवार से परी क्या करेगी, तो दिल से लगा के आएंगे तो वो सीख के ही आप जाएंगे। तो दो लड़के पढ़ते हैं, ठीक है, वचन कितना है बताइए, सब जरूरी है। तो सर वचन जो है सर दुई वचन, बिल्कुल सही, दुई ठो वचन। लकार क्या है, तो आप कहेंगे सर लकार जो है वो है आपका सर दो लड़के पढ़, लर, लकार का दो से तीन से क्या मतलब, दो लड़के पढ़ते यानी पढ़ ही रहे हैं, लट लकार है जी सर। उसके बाद आपको और क्या है, पुरुष खोजिए, तो पुरुष क्या है बताइए तो, तो सर पुरुष है दो लड़के, तो दो लड़के हो या तीन लड़के हो उससे मतलब नहीं है। पुरुष में आपको एक बात बताएं कि ये देखिए, अहम अवाम वयम उत्तम पुरुष, जी सर, त्वम युवाम युवम मध्यम पुरुष और बाकी सब प्रथम पुरुष, ठीक है। मैं भी बेस्ट, मारा बच्चा सब भी बेस्ट, यानी कि मैं भी बेस्ट, जो पढ़ रहा है वो सब भी बेस्ट, और बाकी जितने भी school teacher you are under arrest, ठीक है। यस सर, तो सब भी हम लोग बेस्ट हैं, B E S T, W S T नहीं, बी एस टी, ठीक है, बेस्ट है सर। चलिए, तो ये देखिए प्रथा, हाँ दो लड़के पढ़ रहे हैं ना, तो कहाँ गया दो लड़के का, दो लड़के का है तो लड़का बहुवचन में हो जाएगा, उससे कोई मतलब नहीं है। अभी फिलहाल के लिए ये आप समझिए कि जितना भी ये आपको दिखा तो मध्यम ये दिखा तो उत्तम, बाकी बात दिखा तो प्रथम, तो ये आपका प्रथम पुरुष हो गया, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं लीजिए, ठीक। चलिए हो गया जी सर। अब चलिए दो लड़के का संस्कृत बताइए, तो दो लड़के, लड़के का संस्कृत जो है बालक पे चलता है, तो हम लोग किस पे आ जाएंगे, बालक शब्द रूप पे आएंगे, तो बालक शब्द रूप में आएंगे, अब यहीं पे आप पकड़ा जाएंगे। जी सर कैसे बताइए। अब बताइए बालक शब्द रूप में जब आप आएंगे तो कौन सा लगाएंगे, तो दो लड़के पढ़ते हैं, तो पढ़ने का काम कौन कर रहा है सर, लड़का कर रहा है, दो लड़का पढ़ने का काम कर रहा है, तो लड़का क्या हो गया, कर्ता हो गया, वही कांड कर रहा है, जो कांड करे वही क्या है, करता है, बाकी किचन में बन रहा परवल का भरता है, ठीक है। तो जो लड़का कांड कर रहा है वही करता है, दो ठो लड़का कांड कर रहा है तो दुई बचन का शब्द रूप लगाएंगे। अब दुई बचन के भी बाजार में आ गए तो यहाँ पे झोला लेके नौ दस गो पैकार, मतलब कि नौ दस गो, अ, ये कस्टमर तैयार है कि हमको उठा लीजिए, हमको उठा लीजिए। आप कहे कि ऐसे कैसे उठा लें, पहले तय करेंगे। तो दो लड़के कर्ता है, सर बताए हैं कि कर्ता ने, यानी कर्ता कारक है, कर्ता में प्रथमा विभक्ति लगता है, ठीक है। ये याद कर लीजिए सर, ये कैसे पता चला, ये याद कर लीजिए, अभी पता चल गया, अभी से याद कर लीजिए, ठीक है। कर्ता है तो कर्ता में प्रथमा विभक्ति लगता है, तो हम लोग प्रथमा का क्या लगाएंगे, द्विवचन में क्या होता है, बालकौ, तो हमारा दो लड़के का संस्कृत क्या हो जाएगा, बालकौ हो जाएगा, ठीक है, ठीक। तो एकदम अनुवाद जो है अभी सीरीज चलेगा, अभी तो स्टार्टिंग ही, अभी आपको लग रहा होगा कि बहुत कुछ सीख गए हैं, तो सोचिए कि अभी जब छः सात लेक्चर जब इसका एंड होगा तो एकदम अनुवाद में ही आप खो जाएंगे, ठीक है। तो खो मत जाइएगा, पढ़िएगा, खो जाएंगे तो फिर निकलेंगे कैसे, ठीक, फिर हम कैसे टॉर्च लेके ढूंढेंगे, कितना बच्चा को ढूंढेंगे, कहीं खो के कहीं और ना कोई भाग जाए, कोई जलपरी के साथ, कोई जलपरा के साथ, तो इसका दिमाग में बैठा के रखना है। तो बालकौ हो गया, ठीक है सर। कौन लंगड़ा ल लिखे, देखिए, अरे बालक शब्द रूप में गए, उसमें दुई वचन लिए, इसमें किसी को कोई दिक्कत नो सर, दो ठो लड़का है तो दो ठो वचन न लेंगे जी सर, और कर्ता कारक है तो प्रथमा विभक्ति लिए, ये हो गया।
अब पढ़ते हैं का धातु रूप होगा, तो धातु रूप के लिए तीन चीज चाहिए, लकार, वचन और पुरुष, तीनों चीज हमको मिल गया। बस अब हम चुपचाप चलेंगे यहाँ पे, हाँ, पढ़ते हैं, लकार में आ गए, पुरुष में प्रथम पुरुष सर निकाल दीजिए और पठता निकाल दीजिए सर। चलिए तो द्विवचन में क्या हो गया, पठता हो गया, ठीक। चलिए तो ये जो है आपका बन गया, ठीक है, बन गया बालको पठता। कोई दिक्कत? नो सर, एकदम सिंपल क्वेश्चन था, बन गया। अब हम यहीं पे क्रिया को बदल देते हैं और लिखते हैं कि यहां पर लिखते हैं कि यहां पर लिखते हैं कि लड़के, लड़के जाते हैं, लड़के जाते हैं, ध्यान से देखिए, लड़के जाते हैं, लड़का जाता है नहीं, या दो लड़के नहीं जाते, लड़के जाते हैं, ठीक है, लफुआबाजी करने, तो लड़के जाते हैं, यानी बहुत सारे लड़के जा रहे हैं, तो लड़के जाते हैं, वचन क्या हो गया सर, वचन हो गया बहुवचन, वचन क्या हो गया, बहुवचन हो गया, कोई दिक्कत? नो सर। लड़के जाता है, <laughs> ये तो आपको पापा आया है वो वाला हो गया, लड़के जाते हैं, ठीक, बात एक ही है, जाते हैं यानी कंटिन्यूअस जा ही रहे हैं, तो लट लकार, लड़के हैं तो प्रथम पुरुष ही होगा। अब बनाइए इसका, तो आप बालक शब्द रूप में क्या करेंगे, बहुवचन में आएंगे, तो अब बालक शब्द रूप में आप क्या करेंगे, बहुवचन में आएंगे, तो बालक बालको बहुवचन में आपको इतना दिखेगा, लेकिन लड़के जाते हैं, जाने का काम जो है लड़का कर रहा है, इसलिए लड़का में जो है प्रथमा विभक्ति लगेगा, ठीक। तो आप कहेंगे सर उस समय से देख रहे हैं कि आप खाली प्रथमा यूज कर रहे हैं, द्वितीया उतिया भी करके बताइए, षष्ठी भी करके बताइए ना, सब बताएंगे। इसीलिए तो बोले हर विभक्ति का भी एक एक लेक्चर रख लीजिए, ठीक है, तो सब बताएंगे, चिंता नहीं कीजिए। अभी प्रथमे का सीखिए, तो बालका लगा दिए, तो आप यहाँ पर क्या किए, बालका लगा दिए, बालका लगा दिए, बालका, ठीक है। अब है लड़के जाते हैं, अब देखिए अब बहुवचन लट लकार प्रथम पुरुष का धातु रूप लगा दीजिए। तो सॉरी, तो आप जाते हैं का धातु नहीं बताए हैं, पढ़ते हैं का पठ धातु सुने थे, तो जाते हैं का गम धातु हुआ, जाते हैं का, रुकिए, जाते हैं का भी धातु रूप लगा है ना, या देखिए गम धातु हुआ, लट लकार में आएंगे, प्रथम पुरुष बहुवचन में क्या है, गच्छन्ति है, गच्छन्ति लिख देंगे, ठीक। अब गच्छन्ति है, अब पठ धातु रहता तो पठंती होता, तो कोई फर्क पड़ रहा है, बस अंटी को जोड़ देना है, बहुवचन मतलब अंटी, ठीक। चलिए अब जो है आगे बढ़ते हैं। अब देखिए बालका कहाँ गया, देखिए यहाँ है ना बालका, और यहाँ पर जाते हैं बालका पठंती, अगर पढ़ते हैं रहता है, यहाँ पर जाते हैं तो गच्छन्ति लिख दीजिए, बस हो गया, अनुवाद बन गया। तो यह जो था सिंपल सिंपल अनुवाद आपने किया। अब जो है एक दूसरा पुरुष का आपको करके बताते हैं, जरा आप करके बताइए। अब जो है क्वेश्चन नया बनता है कि मैं पढ़ता हूं, अब इसका बना के बताइए, मैं पढ़ता हूं, मैं पढ़ता हूं। आज जितना भी सेंटेंस कराएंगे सब प्रेजेंट टेंस में कराएंगे, ठीक है, क्योंकि प्रेजेंट बढ़िया होगा तभी फ्यूचर बढ़िया होगा, ठीक है। ऐसे तो पास्ट खराब हो ही चुका है, ठीक, तो पास्ट का क्वेश्चन लास्ट में कराएंगे, ठीक, और प्रेजेंट बढ़िया होगा तभी फ्यूचर बढ़िया होगा, ठीक है। चलिए, ठीक ठीक है, चलिए, मैं पढ़ता हूं, इसका बनाना है, आराम से बनाना है। हाँ, मैं पढ़ता हूं, मैं पढ़ता हूं। अब देखिए धीरे धीरे ये छोटा छोटा सेंटेंस है। अभी सर आगे सर वो जो क्वेश्चन है वो घर के बाहर बच्चे खेल रहे हैं, हिमालय से गंगा निकल रही है, नीतीश कुमार बिहार के मुख्यमंत्री है, ठीक, बिहार बोर्ड में ये सवाल आता है, ठीक, सीबीएसई में आपको ये नहीं आएगा। हिमा ये वाला सर, ये वाला तो आएगा ही, वो जो है दो सवाल जो है बिहार बोर्ड का स्पेशल है, हिमालय से गंगा निकलती है और नीतीश कुमार बिहार के मुख्यमंत्री हैं, हैं और रहेंगे भी, ठीक है। चलिए, तो वो फिक्स सवाल है, ठीक है सर, चेंज कर दीजिए मुख्यमंत्री, क्यों चेंज कर दे, फिर नया क्वेश्चन बनवा दे। एक क्वेश्चन है, अगर मान लीजिए एक ही नेता जिंदगी भर रह जाए तो ठीक है, कम हिस्ट्री पॉलिटिक्स पढ़ना होगा, तरह तरह का नाम याद करना होगा। चलिए ठीक है, राजनीति अपनी जगह, पढ़ाई लिखाई अपनी जगह, और नीतीश कुमार जी भी अपनी जगह। चाचा सर, चाचा हैं आपके, तो चाचा नहीं है तो क्या है बताइए। मैं पढ़ता हूं, बनाइए, तो मैं का संस्कृत क्या होगा सर? मैं का संस्कृत सर, मैं का, हाँ अब यहीं पे सर, मैं का तो शब्द रूप होगा सर, सर पढ़ता हूं का क्रिया होगा सर, धातु रूप, मैं का शब्द रूप होगा। मैं कोई क्या है? मैं जो है एक प्रोनाउन है, ठीक, सर्वनाम है, जो संज्ञा के बदले आए उसे सर्वनाम कहते हैं, नहीं पता है सर क्या बोले। जैसे हम बोले कि राम पढ़ता है, सर्वनाम भी क्लियर कीजिए, ये भी बहुत बेसिक चीज है, नाउन प्रोनाउन जो बचपन में पढ़ाई होता था। जैसे हम कहेंगे कि राहुल अच्छा खेलता है, राहुल अच्छा खेलता तो नहीं है, बकला पढ़ता न, पढ़ाई लिखाई में भी मन नहीं, खेलवे करता है। चलिए राहुल अच्छा पढ़ता है, ये केल राहुल नहीं है, यह है क्लास का राहुल। राहुल अच्छा पढ़ता है इसीलिए खेलता है नहीं लिखे, नहीं तो रने नहीं बना रहा है, पढ़ता है, राहुल अच्छा पढ़ता है। उसके बाद हम लिखे राहुल अच्छा नायक है, नायक मतलब नायक नहीं खलनायक हूं मैं। तो हमें अगर राहुल की तारीफ करनी हो तो बार बार हम राहुल नहीं लिखेंगे, राहुल के जगह सर्वनाम का यूज करेंगे। क्या? तो राहुल अच्छा पढ़ता है, वह अच्छा गाता है, वह अच्छा लिखता है, वह अच्छा खाता है, वह कभी नहीं नहाता है, काला कलर का दिखता है, ठीक है, पसीने पसीने रहता है, ठीक, ये हमने बता दिया। तो बार बार आप देख रहे हैं वह का यूज हो रहा है, ठीक है, तो वह का यूज हो रहा है, इसका मतलब क्या हुआ? वह जो है वही सर्वनाम है, क्योंकि राहुल एक नाउन है, संज्ञा उसके बदले आ गया। ठीक है, तो मैं जो है एक सर्वनाम है, तो उसका कोई शब्द रूप नहीं होगा, उसका स्पेशल अपना संस्कृत है। और अभी आपको बताया कि मैं का संस्कृत क्या होता है, अहम होता है, तो अहम आप यहाँ पर मैं का संस्कृत लिख देंगे। सर ये कैसे पता चल गया आपको? यही यही पता चल रहा है, अब आपको भी पता चल जाएगा। ठीक है, पेट में थोड़ी ना बात पचा के रखेंगे, पता चल गया बस ढिंढोरा पीट देंगे सब जगह, पता चल गया, आपको भी पता चल गया। चिल्लाइए घर में एक चीज पता चल गया, पता चल गया, पता चल गया, क्या मैं का संस्कृत होता है अहम। ठीक है, चार जूता वहीं पे लगे कि ये तो पचमे में पता चलता है, अब पता चला दसवां में, बुढ़ारी में। चलिए, तो मैं का संस्कृत क्या होता है? अहम होता है। अब पढ़ता हूं का क्रिया खोजना है, अब पढ़ता हूं का क्रिया खोजना है, तो क्रिया खोजने के लिए तीन चीज चाहिए। क्या चाहिए? तो क्रिया खोजने के लिए हमको सबसे पहले क्या चाहिए? तो सबसे पहले चाहिए क्या? तो सबसे पहले चाहिए वचन, कि कौन सा वचन है। ठीक है, तो मैं पढ़ता हूं, एक ही आदमी पढ़ रहा है, तो यह हो गया एक वचन। ठीक है, सर पूरा परिवार ही मिलके अगर पढ़ने लगे तो बहुवचन। असर मान लीजिए पूरा मोहल्ला तो भी बहुवचन। अब मान लीजिए सर पूरा गांव, अमिताभ बच्चन। ठीक है, चलिए, तो वचन हो गया एक वचन। ठीक, मैं पढ़ता हूं। अब कर्ता क्या है? सर मैं पढ़ता हूं, पढ़ने का काम मैं कर रहा हूं, कर्ता मैं हूं। तो मैं का आप देखेंगे कि पुरुष क्या है, तो आपको अभी बताएं कि रे बैल, मैं का जो पुरुष होता है क्या होता है? सर नहीं पता। अरे मैं का संस्कृत अहम, और अहम उत्तम पुरुष एक वचन है। सर धुंधला दिख रहा है, धुंधला दिख रहा है, ये सब अहम, मैं का संस्कृत अहम होता है, ये तो पचमे में है, फ्यूचर धुंधला हो जाएगा। ठीक है, इस सबको नोट कर लीजिए बाबू, गुस्सा मत होइए, नोट कीजिए, हंसी मजाक अपनी जगह, लेकिन ये सब भी आपको अभी नहीं दिख रहा है। ठीक है, उत्तम पुरुष में मैं का मतलब हुआ अहम, अहम जो है एक वचन उत्तम पुरुष के लिस्ट में आता है। ठीक है, तो अहम जो है उत्तम पुरुष है, तो यहाँ पर पुरुष जो है, हम्म, पुरुष जो है वो क्या निकला? पुरुष आपका निकला उत्तम पुरुष। आप भी बनाते रहिए, हम भी आपको इसमें मदद कर रहे हैं, अब बैठ के नोट नहीं बनाए, खुद से बनाए। उत्तम पुरुष और एक वचन तो है ही। और मैं पढ़ता हूं, अब धातु खोजने के लिए तीन चीज चाहिए, वचन, पुरुष और लकार, कि कौन सा टेंस है। तो सर मैं पढ़ता हूं, लट लकार है। अब आप क्या करेंगे, लट लकार में उत्तम पुरुष एक वचन में आएंगे पठ धातु में, तो आप देखेंगे कि ये तो गम धातु हो गया, एक ही चीज है, दोनों का फॉर्मेट एक ही है। चलिए रोल नंबर वन को भी बोर्ड एग्जाम देना है, टू को भी देना है, नाम अलग है सबको, तो बोर्ड एग्जाम देना है, वही है। पट धातु हो गच धातु एक ही चीज है। लट लकार में आप आ गए जी सर, लट लकार में उत्तम पुरुष में आएंगे। तो सर इस बार आप उत्तम पुरुष में क्यों लिए सर, प्रथम में क्यों नहीं लिए, ये बताइए। तो बालक प्रथम पुरुष है, मैं जो है वो उत्तम पुरुष है, तो उत्तम पुरुष में आ गए।
एक वचन में आ गए तो क्या हो गया, पठामी हो गया। यह आपका सही आंसर हो गया। बस आप यहाँ पे लिख देंगे कि अहम पठामी। अब देखिए यह जो चीज आप सीखें इससे जो है आपका वाच्य शुद्धि में भी एक नंबर आ गया। कैसे? तो आप देखेंगे कि आपको वाच्य में एक क्वेश्चन सीबीएसई अंकल जो है एकदम गारंटेड देते हैं, ठीक है, अहम के साथ क्रिया ढूंढना, तो जिसमें आमी लिखा होगा वही इसकी मामी होगी, बस वही लगा देना है। अहम के साथ आमी, अहम के साथ कभी भी आमी होगा, पठामी, पठामी हो, गच्छामी हो, आमी होगा लट लकार में। तो ये सब चीज अनुवाद से ही पता चलता है। अशुद्धि में यही दे देता है, देखिए ऐसे दे देता है अहम, और यहां पर दे देता है पठंती, और ऑप्शन में यहां पर दे देगा आपको पठा, पठती, पठामी, और दे देगा आपको पठा, पठावा दे देता है। ये बच्चा सा क्या रहता है पठावा, हाँ पठावा, ठीक है। आप बताइए कौन सा होगा, तो कैसे पता चलता है? यही पता चलता है अहम लगा हुआ है तो उसके साथ आमी ही लगता है, ठीक है, तो इसलिए पठामी, गच्छामी जो भी हो ऑप्शन ये करेक्ट है। ये वाच्य में भी क्वेश्चन बनता है, अनुवाद में भी बनता है और अशुद्धि में भी बनता है। तो एक बात आपको बता देते हैं कि अनुवाद आपका बेहतर ढंग से कंप्लीट हो रहा है तो वाच्य शुद्धि भी आपका बेहतर ढंग से कंप्लीट होता है, ठीक है। तो इस बात को ध्यान में रखिएगा। अब जो है चार क्वेश्चन आपको हम बनाने के लिए दे रहे हैं आज के लेक्चर पे, इसको बना के रखिएगा, फिर नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग फिर अनुवाद का आगे का बढ़ाएंगे। तो आज जो है बहुत कुछ आप सीखे होंगे, ठीक है, बहुत हद तक आप सीखे होंगे, और आपको आज यह भी पता चल रहा होगा कि किस तरीके से शब्द रूप का हम सभी यूज करते हैं, किस तरीके से धातु रूप का यूज करते हैं। और आपको बताए थे ना कि एकदम लास्ट तक बने रहना है, कोई भी दिक्कत नहीं होगा, ठीक है, दिक्कत वाली बात नहीं है। Okay okay my dear student, तो फर्स्ट क्वेश्चन is, भाई फर्स्ट क्वेश्चन जो आपको बनाना है वह बनाना है हम दोनों पढ़ते हैं, हम दोनों पढ़ते हैं, हम दोनों पढ़ते हैं। यह बोर्ड में भी क्वेश्चन आ चुका है, ठीक है, हम दोनों पढ़ते हैं। ये नहीं कि क्वेश्चन पढ़ के कोई समझे कि अश्लील क्वेश्चन है कि हम दोनों पढ़ते हैं, ऐसा नहीं है। ये बोर्ड में भी पूछा जा चुका है, सीबीएसई के बोर्ड एग्जाम में 2019 में ये आया था, हम दोनों पढ़ते हैं, इसमें भी गलती कर दिया, जबकि सरकार नारा देता हम दो हमारे दो, हम दोनों पढ़ते हैं। यहाँ पे रहता, हाँ यहाँ पर इस पे भी बच्चा सब कहा था कि सर ये तो, ये तो सर, अ, अ, अश्लील क्वेश्चन है, कुछ लोग बोल गया, इसमें क्या अश्लीलता बताइए। एक क्वेश्चन था इसी के साथ, हम दोनों गोवा घूमने गए, सीबीएसई 2020 क्वेश्चन, हम दोनों गोवा घूमने गए, ठीक है। तो समझिए कि क्वेश्चन आपके लाइफ से उठा के दे रहा है और आप लोग नहीं बना पा रहे हैं, ठीक। तो ध्यान रखिएगा, हम दोनों पढ़ते हैं।
उसके बाद लिखिएगा मैं जाता हूं, मैं जाता हूं, ठीक, तो जाने का धातु रूप गम धातु। तीसरा आप कर लीजिएगा बालक खाते हैं, तो सर खाते हैं का धातु रूप आप नहीं लिखा है, खाद, खादती, खादंती, खादामी, ठीक है, ध्यान से खोज क्या ये धातु रूप क्या होता है खाद, खाने का। बालक खेलता है, क्रीड धातु, वही फॉर्मेट पे चलेगा, बताना ही पड़ेगा, क्रीडती, क्रीडंती, ठीक वही चीज पे बालक खेलता है, ठीक है। चलिए उसके बाद हाँ रमेश जाता है, ये हो गया। चार क्वेश्चन और लिख लीजिए। तुम कब पढ़ते हो, कब एक अव्यय है, इसका संस्कृत होता है कदा, बाकी चीज वही है। अब बनाइए तुम कब पढ़ते हो। पहले आज से पहले ये लेक्चर से देखने से पहले आपको लगता होगा कि ये सब का <laughs> कैसे बनेगा, अब लग रहा होगा कि ना अभी तो नहीं आता, लेकिन चटवा देख देख के फटाक फटाक बना देंगे। तो उसी तरह देखते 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 आपका हैबिट हो जाएगा। तो आज जो है आपको कर्ता पे और क्रिया पे सिखाएं अनुवाद। अब जो नेक्स्ट क्लास है, अब यही तो है, आज में क्या है आजकल के जमाना में कि पेशेंस नाम का चीज नहीं है। और हम लोग के इधर कहावत है कि हुलबुल्ली का ब्याह और कनपट्टी में ही सिंदूर, मतलब शादी जो है इतनी हुलबुलाहट में हुई कि सिंदूर यहाँ पे लगाने के बजाय मांग मेरी भरो कि गर्दने भर दिया, कनपट्टी में ही लगा दिया, वो वाला काम हो गया। क्यों बोले हैं ये बात? अभी आपके मन में होगा कि सर ये तो मैं जाता हूं, बालक खेलता है, ठीक है बना लेंगे। बोर्ड एग्जाम में तो ऐसे आता है रमेश विद्यालय जा रहा है, वो गोवा जा रहा है, वो ना बताइए। तो अभी तो पहला सीढ़ी पे चढ़ा है ना, अब देखिए अगला लेक्चर में वही सब रहेगा जिसमें कर्म जुड़ेगा। कर्म क्या होता है सब आपको बताएंगे, ठीक है। पूरा कारकेन तो अनुवाद है, इस बात का ध्यान आपको रखना है, ठीक। चलिए, तो यह जो है क्वेश्चन आपका एकदम रहना चाहिए। तो अनुवाद के लेक्चर वन में आज आपको मजा आया होगा। पूरी कोशिश थी कि आपको बेहतर ढंग से एकदम पढ़ा दे और बेहतर ढंग से पढ़ा दिए। जितना भी ये चार्ट है बाबू, यह आपको Master Sahab App पे दे देंगे, डाउनलोड कर लीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, Pdf क्लास नोट अनुवाद सीरीज का। ध्यान रखिएगा कि सीबीएसई को पढ़ा रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि ये जो अनुवाद मतलब कि और बोर्ड वाले नहीं पढ़ सकते हैं, आप भी पढ़ सकते हैं, क्योंकि अनुवाद में आपको शुरुआत में ही बता दिए कि class six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, ठीक है, और जितना भी साइड में जितना भी कंपटीशन का एग्जाम होता है, अनुवाद में कुछ पढ़ना ही नहीं है, मतलब कि कुछ नया चीज नहीं है, सबका सिलेबस वही है। सर ऐसा क्यों? अब देखिए ऐसा इसलिए, इसके पीछे का भी कारण आपको हम बता देते। देखिए यह जो अनुवाद का क्वेश्चन हम आपको बताएं, हम दोनों पढ़ते हैं, तो पढ़ते हैं का धातु हम लोग पठ धातु यूज करेंगे, या हम दोनों जाते हैं तो गम धातु यूज करेंगे। अब ये जो है धातु रूप का यूज आया कि नहीं आया, ये ये कहाँ से लिए हैं? ये क्लास सिक्स अगर आपके अगर भाई बहन होंगे तो लास्ट चैप्टर में आप देखेंगे, सर नहीं है। एनसीईआरटी के वेबसाइट पे भी ले चलते हैं। देखिए इसीलिए बोले कि class six seven eight nine ten सबका सेम है। क्लास सिक्स में जो पढ़ लिया होगा उसको यहाँ नहीं पढ़ना है, सेवनों में पढ़ लिया होगा तो यहाँ नहीं पढ़ना है, एटों में, नाइनों में, टेनों, टेंथ में एग्जामे के वक्त आके पढ़ रहे हैं <laughs> तो फिर दिमाग लगाना होगा। ये सब का दिमाग लगाइए, वो वाला है, वो सब का दिमाग लगाइए, ये सब कुछ नया नहीं है। इसीलिए बताएं कि जी देखिए क्लास सिक्स है, एनसीईआरटी के वेबसाइट पे जाइए, ये क्लास सिक्स का है। <clears throat> सर किसी को होगा कि आप दसवां का खोल के झूठ बोल रहे हैं क्लास सिक्स, तो खोल लीजिए फिर से। देखिए सेलेक्ट क्लास सिक्स कीजिए, एनसीईआरटी की वेबसाइट पे, हमारा बपौती वेबसाइट नहीं है, भारत सरकार का वेबसाइट है, ठीक है, जो हम इसमें कुछ उलट फेर कर देंगे। देखिए क्लास सिक्स आइए लास्ट चैप्टर में, देखिए ये तो रेफरेंस में दिया है। देखिए यहाँ पे ये जो देख रहा है शब्द रूप है, ये मुनि, ये सब याद देखिए धातु रूप या पूरा लिस्ट दिया है कि नहीं। अरे सर ये है सर, उस समय तो हम मेनी पोको पैंट में थे। हाँ तो वह मेनी पोको पैंट लीक कर चुका है, मतलब कॉन्सेप्ट जो है आपका लीक कर चुका है, ये सब याद नहीं है। तो न-, मैं छठा में चलिए आप बच्चा थे, मेनी पोको पैंट में थे, दसमों नौमों में मेनी पोको पैंट था, ठीक है, उसमें तो जीन्स था ना, तो क्यों लीक कर गया कॉन्सेप्ट? तो जीन्स था तो अच्छा से याद करना चाहिए। चलिए कोई दिक्कत नहीं है, दसवां में आ गए, जब जागो तब सवेरा, इसको याद करना है। तो मिलते हैं लेक्चर नंबर टू में। माइक भी आ गया है नया, ठीक, तो अभी तो इसमें थोड़ा दिक्कत हो रहा है तो उसको हम बदली करवाएंगे। तो अभी आप बताइएगा कि आवाज़ वगैरह किस तरीके का आ रहा है भाई, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, प्रणाम, धन्यवाद। वीडियो को दोस्तों के साथ जुलूल जुलूल शेयर करना है, बाबू सोना के साथ भी शेयर करना और मोहल्ले वाले अंकल जी के साथ भी शेयर करना है जो क्रिकेट का बॉल नहीं देते हैं। और जो भी ऐसे बच्चे हैं जो अभी सीबीएसई का बोर्ड एग्जाम देने वाले हैं, तो आपको बता देते हैं कि अगर अभी तक आपने क्लास टेन संस्कृत में कुछ भी पढ़ाई नहीं की है और पहली बार ही संस्कृत आपके सामने आ गया और कुछ भी समझ नहीं आ रहा है कि क्या पढ़ना है, क्या छोड़ना है, किस तरीके से पढ़ना है, कौन-कौन सा क्वेश्चन करना है, तो कंप्लीट तैयारी प्रो बैच में हम आपका पर्सनली करा देंगे। और उसमें तैयारी करने के बाद आपका जो है संस्कृत में हंड्रेड आउट ऑफ हंड्रेड एकदम फिक्स हो जाएगा, ठीक है, और नाइन्टी फाइव से कम तो आएगा ही नहीं आएगा, ठीक है। एक बात का दिमाग में बैठा लीजिए। तो जो चाहते हैं कि पर्सनली हमारे गाइडेंस में तैयारी हो जाए तो संस्कृत प्रो बैच को ज्वाइन कीजिएगा। क्या है, एक डिटेल वीडियो बना दी है प्रो बैच का, जो लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। कुछ भी क्वेरी रहेगा प्रो बैच से रिलेटेड तो अस्सी पाँच सौ ग्यारह उनचास पाँच सौ तिरासी पे आप मैसेज कीजिएगा, आपके क्वेरी का जवाब दे दिया जाएगा, ठीक है। ये हमारा व्हाट्सएप नंबर है, कोई भी प्रो बैच से रिलेटेड क्वेरी ही यहाँ पे आप दीजिएगा, ठीक। चलिए उसके बाद ये प्रो बैच क्वेरी नंबर है, ठीक है। तो आपका जो है संस्कृत का प्रिपरेशन एकदम बढ़िया ढंग से हो जाएगा। संस्कृत में इस बार दो बुक चल रहा है, किनिका मनिका है, किनिका सेमुसी है, ठीक, सबका तो सेमुसी है, तो कोई भी आपका बुक हो कोई दिक्कत नहीं है, आपका हो जाएगा, ठीक। और जितना भी नोट्स है वो भी ऐप में दे देंगे, ठीक है। तो वन टू थ्री नोट्स है ऐप में बिल्कुल फ्री, ठीक। तो आप एक बार नोट्स एक डाउनलोड कर लेंगे तो आपके लिए ज़िंदगी भर के लिए फ़ायदे रहेगा, ठीक। हमको भी पचास साठ करोड़ मिल जाएगा, <laughs> ऐसा नहीं है, आपके लिए बना है तो नोट्स का एकदम जमकर भरपूर फायदा उठाइए, क्योंकि ये अब आप कहाँ खोजने जाएंगे, ये सब हम छांट छांट के लिख लिख के दे दिए हैं, तो ये सबको ध्यान में रखिएगा, ठीक। तो मिलते हैं, गलती सलती माफ़ करें, और गर्मी बहुत बढ़ गया है, जाके अपना कपड़ा साफ करें। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, आदाब, नमस्कार, सत श्री अकाल, प्रणाम, धन्यवाद।